सो गाइस हम बात कर रहे थे सेंटेंसेस के बारे में। सेंटेंसेस जुमले पॉजिटिव भी होते हैं नेगेटिव भी होते हैं। हमने बात की है पहले क्लास में, पहले लेक्चर में पॉजिटिव सेंटेंसेस के बारे में, जो जिसका फार्मूला था हमारे पास subject plus verb plus object, यानी एक फ़ाइल होगा, काम करने वाला होगा, एक फ़ाइल होगा और एक फ़ेल होगा और एक मफूल होगा। यानी फ़ाइल जो काम कर रहा है और फ़ेल काम खुद और मफूल जिस पर काम किया जा रहा है वो ऑब्जेक्ट। इसकी मिसाल दी थी मैंने, मैं खाना खाता हूँ, जिसकी इंग्लिश थी मैं, मैं का इंग्लिश आई, खाना खाता हूँ, क्या वर्ब, खाना वर्ब एक फेल है, खाता हूँ, मैं खाता हूँ, क्या खाता हूँ? The food, I eat the food, मैं खाना खाता हूँ। आई मैं, करने वाला, काम करने वाला कौन है? मैं। और जो काम है क्या है? खाना, यानी ईट, मैं खाना खाता हूँ। द फूड, क्या चीज़ खा रहा है? फूड, खाने को खा रहा है। तो इसमें हमने देखे थे ये सेंटेंसेस के बात करेंगे, निगेटिव सेंटेंसेस क्या होती है। तो निगेटिव सेंटेंसेस में भी निगेटिव सेंटेंसेस, निगेटिव का मतलब क्या है? नफ़ी, नहीं करना, मनफी जवाब देना। निगेटिव जिसमें ना हो, ना कर रहे हों। जैसा कि हमने पॉजिटिव में देखे थे subject plus verb plus object, इसका फार्मूला है। इसी तरह इसमें एक चीज़ का इजाफ़ा होगा जो कि क्या होंगे, सब्जेक्ट वो अपनी जगह पे होंगे, लेकिन प्लस यहाँ पे कुछ चीज़ इजाफ़ा होगा, वो क्या चीज़ है? उसके बाद वर्ब अपने जगह पे रहेंगे प्लस ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट भी अपने जगह पे रहेंगे। यहाँ पे क्या चीज़ है जिसे हमें ऐड करना है जिसकी वजह से निगेटिव बन जाती है। तो यहाँ पे हम डू नॉट या डज नॉट, का इस्तेमाल करेंगे। डू नॉट को हम शॉर्टकट में डोंट लिखते हैं और डस नॉट को हम डजेंट लिखते हैं शॉर्टकट के लिए। डू नॉट लिखे या डोंट लिखे, डज नॉट लिखे या डजेंट लिखे, एक ही बात है। तो हम इस इसी मिसाल को जो हमने पहले लिखे थे, कौन सा, आई ईट द फूड, मैं खाना खाता हूँ को हम नेगेटिव सेंटेंस में इसको बनाते हैं। नेगेटिव सेंटेंसेस में बनाने के लिए क्या इस्तेमाल होगी? डू नॉट के साथ, डू नॉट किसके साथ आएगा, सबसे पहले हम ये देखेंगे कौन से सेंटेंसेस के साथ डू नॉट आएगा और कौन से सेंटेंसेस के साथ डज नॉट आएगा, वो हम देखेंगे। डू नॉट किसके साथ इस्तेमाल होती है? डू नॉट इस्तेमाल होती है आई के साथ, वी के साथ, यू के साथ, दे के साथ और एंड प्लूरल, प्लूरल के साथ, नॉन, प्लूरल नाउन के साथ इस्तेमाल होती है डू नॉट। और डज नॉट किसके साथ इस्तेमाल होती है? ही के साथ, शी के साथ, इट के साथ और सिंगुलर नाउन के साथ, सिंगुलर नाउन के साथ, जिसमें एक बंदे का जिक्र हो या जिसमें एक चीज़ का जिक्र हो, एक जगह का जिक्र हो, उसमें हम डस नॉट इस्तेमाल करेंगे। और अगर आई हो, वी, वी हो, यू हो, दे हो या प्लूरल हो, प्लूरल नाउन जिसमें दो, दो या दो से ज़्यादा चीज़ों का जिक्र किया हो, उसमें हम इस्तेमाल करेंगे डू नॉट का। तो हम इसी आई ईट द फूड को हम पहले निगेटिव सेंटेंस में कन्वर्ट करके देखते हैं, उसके बाद हज़ारों सेंटेंसेस आप अपनी आ, तरफ से बना के लिख सकते हैं। तो गाइस, सब्जेक्ट क्या थी इसमें? आई, आई सब्जेक्ट थी, आई एज इट इज़ आएगा, प्लस डू नॉट, यानी मुझे मनफी में जवाब देना है, मनफी में जवाब देना है, उसके लिए क्या होगा? डू नॉट ईट, वर्ब अपनी जगह पे आएगा और फूड ऑब्जेक्ट है, दी फूड।
ऐसा ही आएगा। तो मैं इसका ट्रांसलेशन क्या होगी? इस नहीं खाता हूँ। तो चलिए गाइस, मैंने यहाँ पे कुछ जुमले लिखे हैं जो कि पॉजिटिव में भी है, पॉजिटिव सेंटेंसेस भी है और इसका नेगेटिव। ये पॉजिटिव सेंटेंसेस है और ये नेगेटिव सेंटेंसेस है। तो पॉजिटिव सेंटेंसेस का जो फार्मूला था वो क्या था? ये subject plus verb plus object. और नेगेटिव सेंटेंसेस का फार्मूला क्या था? सब्जेक्ट प्लस do not या does not plus verb plus object. Do not किसके साथ इस्तेमाल होते थे और डज not किसके साथ इस्तेमाल होते थे, हम पहले जिक्र कर चुके हैं, हम देख चुके हैं। Do not I, we, you, they और प्लूरल नाउन के साथ आता है और does not he, she, it और सिंगुलर नाउन के साथ आता है। तो मैंने यहाँ पे मैं स्कूल जाता हूँ, I go to school, I go to school. मैं स्कूल नहीं जाता हूँ, I do not go to school. मैंने डोंट लिखा है, डोंट। अब इसका हम बनाएंगे, हम फुटबॉल खेलते हैं। हम का इंग्लिश क्या है? वी। खेलते हैं, क्या खेलते हैं? वो अब क्या है? काम क्या है? खेलना। खेलना एक काम है। तो we play football. क्या खे क्या काम कर रहा है? फुटबॉल खेल रहे हैं, फुटबॉल। अब इसका नेगेटिव जुमला क्या होगा? Negative sentence, हम फुटबॉल नहीं खेलते हैं, वी और अब इसमें हम हमारे जो फार्मूला था उसके तहत do not, I we के साथ क्या आता है? Do not. We don't play football. इसी तरह मैं अंग्रेज़ी बोलता हूँ। मैं का इंग्लिश क्या है? आई। अंग्रेज़ी बोलता हूँ यानी मैं क्या था इसमें? सब्जेक्ट। अंग्रेज़ी बोलना क्या है? बोलना क्या है? एक वर्ब है, काम है। तो बोलने का इंग्लिश क्या है? Speak. I speak English, I speak English. मैं अंग्रेज़ी बोलता हूँ। मैं अंग्रेज़ी नहीं बोलता हूँ, I do not, don't speak English, don't speak English.